अस्सलाम स्टूडेंट्स। तो ये आज आपकी पी डबल ई की क्लास है, ठीक है। ये ऊपर मैंने कुछ टॉपिक्स लिखे हैं चैप्टर फाइव के, ये आज हम कवर करेंगे। ये लाइन वाइज मैं बता देता हूँ। अच्छा, पहले मैंने नीचे डेफिनेशन लिखी है इंडक्टेंस की। इंडक्टेंस क्या है, इसकी डेफिनेशन मैंने लिखा है it is the tendency of an electrical conductor to oppose in change in electric current flowing through it. यानी जो करंट फ्लो करता है ना किसी कंडक्टर में, उसकी ये अपोजिशन है, यानी उसको रोकने वाली ये प्रॉपर्टी जो है करंट को फ्लो करने से रोकती है। उसके आगे क्या है, the flow of electric current creates magnetic field around the conductor. अच्छा, तो ये कह रहे हैं कि अगर किसी कंडक्टर में से करंट पास हो जाए तो उसके अराउंड मैग्नेटिक फील्ड बन जाती है, ये मैंने आपको क्लास में बंदा बताया था। और उसकी जो फील्ड की स्ट्रेंथ है वो depend upon the magnitude of current. उसकी जो स्ट्रेंथ है फील्ड की वो डिपेंड करती है करंट के मैग्नीट्यूड पे, and flows any changes in it. ये इसकी थ्योरेटिकल डेफिनेशन है इंडक्टेंस की। बेसिकली ये अपोजिशन है करंट की, करंट के मुखालिफ यानी रुकावट है ये, ठीक है। अच्छा, इसकी एक और मैथमेटिकल डेफिनेशन है, वो मैं आपको बता देता हूँ। अच्छा, ये ऊपर ऊपर इसकी एक और डेफिनेशन है, इसको हम इंडक्टेंस को ऐसे भी डिफाइन करते हैं, the ratio of induced voltage to rate of change in current causing it. Ratio यानी किसका है कि इंड्यूस वोल्टेज का और करंट का रेशो, चेंज ऑफ करंट का, जिसकी वजह से ये हो रहा है कॉजिंग it. ये मैथमेटिकल डेफिनेशन है इसकी इंडक्टेंस की। अच्छा, इंडक्टेंस दो तरह की होती है, एक सेल्फ इंडक्शन होती है और दूसरी Mutual induction. इसको वन बाय वन मैं आपको बताता हूँ। ये जो सेल्फ इंडक्शन है ये क्या, it is define as the induction of a voltage in current carrying wire when the current in a wire itself changes is changing. ये कह रहे हैं कि ये सेल्फ इंडक्शन उसको कहते हैं कि जो करंट कैरिंग वायर है ना, कोई भी कोई एक वायर है जिसमें से करंट पास हो रहा है और उसका करंट खुद से चेंज हो जाए। कैसे चेंज हो जाएगा ये इन्होंने नीचे केस में डिफाइन किया हुआ है। अच्छा, सेल्फ का मतलब ये होता है खुद से, और नीचे Mutual है यानी जो दोनों के मुश्तरका की वजह से हो। तो ये इसकी मीनिंग है और इससे रिलेटेड इसकी डेफिनेशन भी है। अच्छा, तो इसमें कह रहे हैं in case of self induction, ये सेल्फ इंडक्शन पढ़ रहा हूँ मैं, the magnetic field created by a changing current in a circuit itself induce a voltage in the same circuit. यानी वो खुद से उसमें वोल्टेज क्या है इंड्यूस कर देता है। जो मैग्नेटिक फील्ड कैसे बनती है मैंने आपको बताया था, जब करंट पास हो जाए किसी वायर में से या कंडक्टर में से। तो फिर कह रहा है इसमें कि By changing a current in a circuit itself induces a voltage, वो खुद से फिर उसमें वोल्टेज जो है इंड्यूस हो जाता है, तो उसकी वजह से हम इस वोल्टेज को कहते हैं सेल्फ इंड्यूस्ड। ठीक है, यानी इसमें खुद से वोल्टेज इंड्यूस हो जाता है तो तब इसको सेल्फ कहते हैं। इसके बाद ये Mutual है Induction। Mutual Induction क्या है? It is defined as the property of coil that enables it to oppose the change in current in another coil. With a change in the current of one coil, the flow changes thus to thus, thus to the inducing EMF in another coil. यानी एक कॉइल में जो है क्या होता है, एक कॉइल में जो करंट चेंज होता है और उसकी वजह से दूसरी कॉइल में इंड्यूस ईएमएफ जो है क्रिएट हो जाती है, तो इस फिनोमेना को कहते हैं Mutual Induction। ठीक है, इसके अलावा भी इससे रिलेटेड आप बहुत सारी देख सकते हैं सर्च करके वीडियोस और इसकी डेफिनेशन पे, तो आपको थोड़ा और ज़्यादा समझ आएगा। यानी ये दोनों कॉइल्स की वजह से इसमें Induction होती है, इसमें सिर्फ उसी एक वायर की वजह से होती है, डेफिनेशन से रिलेटेड है। Mutual यानी मुश्तरका, सेल्फ यानी जो खुद से हो जाए। ये तो दो डेफिनेशन हो गई। इसके बाद, इसके बाद दूसरा आपका जो टॉपिक है Faraday's law of electromagnetic induction। ये क्या कहता है, इसका फर्स्ट लॉ ये है कि whenever magnetic flux linking with electric circuit, यानी फ्लक्स किसी इलेक्ट्रिक सर्किट के साथ लिंक करेगा तो उसके बाद क्या करें, उसमें ईएमएफ इंड्यूस हो जाएगा। और फिर ये सेकंड लॉ क्या कह रहा है, ये जो इंड्यूस्ड है magnitude of this induced EMF is directly proportional to, ये किससे प्रोपोर्शनल है, directly rate of flux linkage. ठीक है, अब इसमें इन्होंने मैथमेटिकली थोड़ा इन्होंने लिख के बताया हुआ है। अच्छा, इस वर्डिंग में क्या कह रहे हैं कि कॉइल्स के टर्न्स हैं उसको हम एन कह रहे हैं, और उसके बाद क्या है, फ्लक्स को हमने ये डिनोट कर दिया, और टाइम टी है, और ये फ्लक्स टू है, फाइनल फ्लक्स। तो अभी मैथमेटिकली इन्होंने क्या लिखा है ये मैं आपको बता देता हूँ। ये जो है change of flux, flux change of flux क्या होता है, यानी फाइनल फ्लक्स जो ये है वे फ्लक्स की साइन है, फ्लक्स टू फ्लक्स वन को माइनस कर दिया, वेबर्स उसका यूनिट है। Rate of change of flux per conductor, तो जब रेट की बात आता है यानी इसको आप टाइम से डिवाइड कर दें, तो ये जो ऊपर चेंज ऑफ फ्लक्स था इसको हमने टाइम से डिवाइड कर दिया। इंड्यूस ईएमएफ पर कंडक्टर, ये इंड्यूस ईएमएफ है पर कंडक्टर यानी फ्लक्स अपॉन टाइम। तो फिर ओवरऑल जो है induce EMF in N conductor क्या हो गई, E is equal minus N d phi upon d T volts. N जो है टर्न्स हैं, ये ये जो है आपको फ्लक्स का निशान है, नीचे टाइम है, ये इन दी एंड ये वाला फार्मूला आपके पास आ गया। तो ये इसके दो लॉज हैं, यानी फ्लक्स के लिंकेज की वजह से इसमें वोल्टेज इंड्यूस हो जाता है और वो वोल्टेज जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है रेट ऑफ फ्लक्स लिंकेज से, यानी ये फ्लक्स लिंकेज ज़्यादा होगा तो वोल्टेज भी ज़्यादा होगा, कम होगा तो वो भी कम होगा। फिर इन्होंने मैथमेटिकली इसको डिस्क्राइब कर दिया। तो ये जो मैंने आपको बताया ये आपको इसमें लिखना होगा।
तो ये आप इसमें लिख लीजिएगा। इसके बाद जो है, अच्छा इसके बाद ये है लेंज़ लॉ। ये आपको लॉ देखना है, ऊपर वाले को छोड़ दें। ये लेंज़ लॉ ये क्या कहता है? ये कहता है कि जिस तरह थर्ड लॉ ऑफ मोशन है कि एवरी रिएक्शन का इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन है, every action causes an equal and opposite reaction, उसी तरह कह रहे हैं ये बिल्कुल सही बात है मैकेनिक्स के लिए और इसी तरह ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के लिए भी। अब इसकी स्टेटमेंट मेन है वो क्या है, the induced current always develop a flux. जो करंट इंड्यूस होता है वो हमेशा फ्लक्स डेवलप करेगा, जो क्या करेगा, which oppose the motion और the change producing in the induced current. वो क्या करेगा, फ्लक्स अपोज करेगा इंड्यूस करंट को। ये है लेंज़ लॉ, यानी जो इंड्यूस करंट डेवलप होगा, the induce current always develop a flux, ये इंड्यूस करंट फ्लक्स डेवलप करता है, जो फ्लक्स फिर क्या करता है उसकी अपोजिशन करता है जो इंड्यूस करंट उसमें बना था। अच्छा, इसके अलावा भी इसमें लिखा हुआ है कि Lenz's law refers to induce current which means it applies only to close circuit, यानी सिर्फ एक क्लोज सर्किट में अप्लाई होता है। इफ़ ये सर्किट्स यूजुअली, अच्छा नीचे यानी इस, इसकी एप्लीकेशन के हवाले से बताया हुआ है कि ये यानी क्लोज सर्किट्स में हम इसको अप्लाई कर सकते हैं, पर अगर आपको सिर्फ डेफिनेशन लिखनी है तो सिर्फ ये इसकी मेन डेफिनेशन हो गई, ये पहला पैराग्राफ। इसके अलावा हाँ तो ये पहला पैराग्राफ इसकी डेफिनेशन काफ़ी है, ठीक है। तो ये इसके अलावा आप अटेंडेंस के लिए पूरा लेक्चर देखने के बाद कमेंट कर दीजिएगा। तो ये चैप्टर 5 की कुछ मेन चीज़ें थी वो मैंने आपको बता दी, ये फेयर भी कर लें, इसको समझ भी लें। कोई सवाल हो तो वो कमेंट में आप पूछ लीजिएगा, ठीक है। तो फिर अल्लाह हाफिज़।